हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो prakashiki का ये हमारा लगभग आठवां वीडियो है, जिसमें आज हम लोग prakashiki जो चैप्टर है इसमें सबसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि हर बार लगभग पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, जो है लेंस निर्माता का सूत्र, या आप कह सकते हैं पतले लेंसों द्वारा अपवर्तन का सूत्र, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लगभग हर बार बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा, ठीक है, एक एक बात। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरू करते हैं। तो हम लिखेंगे, हम देखेंगे पतले पतले लेंसों के अपवर्तन का सूत्र, या इसे हम दूसरे नामों से क्या जानते हैं, लेंस निर्माता का सूत्र, ठीक है। तो ये दोनों नाम से हम जानते हैं। कभी भी आपसे आ जाता है कि पतले लेंसों का सूत्र लिखिए, ठीक है, पतले लेंसों द्वारा अपवर्तन का सूत्र की गणना कीजिए, या ऐसे भी आ सकता है लेंस निर्माता का सूत्र की गणना कीजिए, ठीक है। तो जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, हम एक एक करके अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। तो सब तो सबसे पहले इसका जो फिगर होता है वो हम बनाएंगे, ठीक है। तो याद रखेंगे जो पतले लेंसों द्वारा अपवर्तन का सूत्र है, ठीक है, तो ये, ये उत्तल लेंस पर भी हो सकता है, अवतल लेंस पर भी हो सकता है। तो मैं यहाँ पे उत्तल लेंस का बताऊंगा, ठीक है, जो कि बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। अवतल लेंस से भी आप बना सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु मैं अवतल लेंस नहीं, अवतल लेंस नहीं, उत्तल लेंस पर मैं आपको बताऊंगा। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये मतलब एक तरह से कहा जाए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और इसमें प्रीवियस जो भी हमने वीडियो में पढ़ा है उसमें से जो भी फॉर्मूले होते हैं वो सभी इसमें आएंगे, ठीक है। तो इसके जो मतलब इसको समझने के लिए पीछे का आपका कंसेप्ट मतलब अच्छे से क्लियर होना चाहिए। अगर नहीं क्लियर है तब भी आपको समझ में तो आएगा, परंतु मतलब ये है कि आपको मतलब कहीं से कह दिया जाए कि ये सूत्र लग रहा है तो आपको मतलब मानना पड़ेगा कि हाँ ये सूत्र है, और इसे आपको याद करना होगा और उसे ही आपको वहाँ पे मतलब समझकर आपको रख लेना होगा, ठीक है। और पढ़े होंगे तो बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के शुरू करते हैं हम फिगर से अपने, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक फिगर बना लेते हैं और उत्तल लेंस का, ठीक है। तो ये हमने उत्तल लेंस बना लिया, ठीक है, और ये इसका मुख्य अक्ष हो गया, ठीक है, ये उत्तल लेंस है और मुख्य अक्ष है। तो हमने लेंस में आपको जब लेंस हमने चैप्टर पढ़ाया था तो उसमें हमने इसके गुण बताया था। तो लेंस में हमने बताया था कि लेंस में दो सतह होती हैं, ठीक है, और दोनों क्या होते हैं, पारदर्शी होती हैं, ये हमने बताया था। और दोनों में से कम से कम एक क्या होनी चाहिए, कम से कम एक गोलीय होनी चाहिए। ये हमने तीन गुण बताया था। इसी पर हमने लेंस का क्या किया था, परिभाषा भी किया था। तो इसी प्रकार ये जो लेंस है इसमें भी दो सतह होंगे, ठीक है, इसमें भी पतले पतले दो सतह होंगे ना, मतलब एक ये सतह, एक इधर वाला सतह और एक इधर वाला सतह, ये दो सतह हैं। तो इसको हम ले लेंगे, मान लेंगे ए सतह है और ये बी सतह है इधर वाला, और इधर वाला क्या है, सी और डी, ये चार, मतलब इसमें दो सतह है, ए बी एक सतह है और सी, सी और डी क्या है, एक सतह है, ठीक है, जो कि बहुत ही पतले हैं, ठीक है, एक तरह से कहा जाए तो बहुत ही, बहुत ही पतले हैं, ठीक है, इसलिए कहा जाता है पतले लेंसों द्वारा अपवर्तन का सूत्र, ठीक है। तो ये दो हो गए, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे हमने मान लिया कि यहाँ पे एक वस्तु ओ है, ठीक है, एक वस्तु क्या है, ओ है, ठीक है। तो इसको मिटका दे रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, अच्छे से। तो यहाँ पे एक वस्तु ओ है, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, प्रकाश की किरणें इस पर आपतित कराते हैं। समझिएगा फिगर बहुत ही आसानी से आप मतलब अगर फिगर समझ गए तो डेरिवेशन बहुत ही आसान है, आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये वस्तु से हमने क्या किया, प्रकाश किरणों को आपतित कराया, और देखिए ये जब आपतित हुआ तो मतलब वायु से जा रहा है और वायु में ही अपवर्तन के पश्चात भी वायु में चला जाएगा ना, ठीक है। तो देखिए ये जो प्रकाश की किरणें ऐसे गई, ठीक है, तो ये क्या हो जा रही है, मतलब ए बी के लिए, ठीक है, जो ए बी जो है, ए बी हम इसको मान ले रहे हैं, जो सी डी है वो क्या है, मान लेते हैं ये सी डी है नहीं, ठीक है, सी डी जो लेंस है, ठीक है, लेंस का जो क्या है एक पार्ट है सी डी, ठीक है, ये नहीं है। तो हम ए बी पर हम जब वस्तु का आपतित कराते हैं, वस्तु के प्रकाश किरणों को आपतित कराते हैं, तो मान लेते हैं इसका प्रतिबिंब ऐसे हमने मान लिया, यहाँ पे बना I one, ठीक है, यहाँ पे मान लिया हमने I one प्रतिबिंब बना, ठीक है। और याद रखेंगे इसका दूरी हमने मान लिया u है, इसका दूरी u है, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी we one है, मतलब प्रतिबिंब की दूरी we one हमने मान लिया, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। ये वस्तु ए बी, ए वस्तु जो लेंस है ए बी जो है, ए बी सतह के लिए वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ पे बन गया, और इसकी दूरी भी हमने मान लिया we one, ठीक है। उसके बाद समझिएगा, अब हम इसको नगण्य मान लेते हैं, ए बी को हम नगण्य मतलब शून्य मान लेते हैं, इसको हम समझते हैं नहीं है, तो ये जो सी डी है, सी डी के लिए अब हम निकालेंगे वस्तु का प्रतिबिंब। तो जब हम जानते हैं इसको हम वस्तु मानेंगे, जो प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब है इसको अब हम यहाँ पे वस्तु मानते हैं, तो इसके लिए मतलब प्रतिबिंब के लिए यहाँ पे इसका क्या होगा, I one के लिए I one मान लेते हैं वस्तु है, तो I one के लिए प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, I one के लिए प्रतिबिंब I one के लिए प्रतिबिंब यहाँ पे बनेगा, ठीक है, I one के लिए प्रतिबिंब यहाँ पे बनेगा आई, ठीक है। इसको हम मान लेते हैं, सॉरी थोड़ा सा यहाँ पे नहीं समझिएगा, फिगर बहुत ही मतलब एक तरह से कहा जाए तो फिगर आपको समझ में नहीं आएगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, ठीक है, समझिएगा। अब सबसे पहले एक बार और मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि फिगर समझना बहुत ही मतलब एक तरह से कहा जाए तो बहुत ही हार्ड है, ठीक है। ये प्रथम वस्तु है, ठीक है, तो वस्तु द्वारा हमने प्रकाश किरणों को भेजा तो यहाँ पे इसका प्रतिबिंब बना, हमने दूरी मान लिया कि we one है और ये वस्तु की दूरी है यू। अब हम इसे वस्तु मानते हैं, इसे हम प्रतिबिंब को ही वस्तु मानते हैं, ठीक है, सी डी के लिए। तो इसके लिए, इसके लिए यहाँ पे क्या बनेगा, इसके लिए यहाँ पे प्रतिबिंब आई बनेगा, ठीक है। इसके लिए मतलब इस वस्तु को, ये जो प्रतिबिंब है I one, इसके लिए प्रतिबिंब यहाँ पे आई बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से हम इसकी दूरी मान लेते हैं, ये जो है इसको हमने भी मान लिया, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। मतलब इसके लिए प्रतिबिंब हमने क्या मान लिया, भी मान लिया, और इसके लिए हमने मान लिया, मतलब जो सी डी है, सी डी के लिए प्रतिबिंब क्या है, अब सी डी के लिए प्रतिबिंब क्या है, भी है, और ए बी के लिए प्रतिबिंब क्या है, we one है, ठीक है। तो ये हमने फिगर बना लिया, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और उसके बाद यहाँ से आप यहाँ से एक बात और याद रखेंगे कि ए बी के लिए, ए बी के लिए वक्रता त्रिज्या आर वन हो जाएगी और सी डी के लिए वक्रता त्रिज्या क्या हो जाएगी, are to हो जाएगी। देखिए फिगर आपको समझ में आना चाहिए, फिगर नहीं समझेंगे तो भैया डे, मतलब डेरिवेशन एक तरह से कहा जाए तो आपको समझ ही में नहीं आएगा। तो सबसे पहले मैं एक बार और आपको फिगर बता दे रहा हूँ, ठीक है, भले ही टाइम लगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, परंतु आपको फिगर समझ में आना चाहिए और इसे आपको अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है, ठीक है, देखिए ये एक उत्तल लेंस लिया जिसके दो सतह होते हैं, एक ए बी सतह है और एक सी डी सतह है, ठीक है। और हमने वस्तु ओ को, ओ से हमने क्या किया, एक वस्तु के किरणों को हमने मान लीजिए आपतित कराया, तो इसके लिए प्रतिबिंब I one बन रहा है, ठीक है। उसके, उसके बाद I one को हम वस्तु मानते हैं और सी डी पर हम क्या करते हैं, आपतित कराते हैं, तो इसके लिए I one, आई क्या बन रहा है, यहाँ पे I one का प्रतिबिंब आई बन रहा है फिर से, और इसकी दूरी हमने मान लिया वी है, ठीक है, प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है। और इसके लिए मतलब ए बी के लिए हमने मान लिया कि we one प्रतिबिंब है, ठीक है। तो ये हमने पूरा फिगर आपको बता दिया। अब हम देखेंगे, अब सबसे पहले यहाँ से हम एक सूत्र का, अब हम यहाँ से करेंगे गणना, ठीक है। तो इसको अपने शब्दों में आप लिख लेंगे बहुत ही अच्छे से, अपने मतलब शब्दों में एक्सप्लेन कर देंगे, इसको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, या बुक का भी हेल्प ले सकते हैं इसको मतलब एक तरह से कहने के लिए, परंतु आप अपने शब्दों में लिखेंगे तो बहुत ही आसानी से आप लिख सकते हैं कि सबसे सर्वप्रथम हमने एक उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस लिया जिसके दो सतह ए बी तथा सी डी है तथा मुख्य अक्ष पे एक बिंदु ओ लिया। ऐसे आप अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है, इसको, ठीक है। उसके बाद आप लिखेंगे, उसके बाद आप एक एक पॉइंट यहाँ पे समझिएगा, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे गोलीय सतह के लिए अपवर्तन के सूत्र से, ठीक है, गोलीय दर्पण द्वारा, गोलीय लेंसों द्वारा, गोलीय सतहों द्वारा क्या अपवर्तन के सूत्र हमने पढ़ा था इससे पहले, तो उसमें हमने बताया था क्या ये गोलीय गोलीय सतहों द्वारा अपवर्तन का क्या होता है, सूत्र होता है mu minus one R equal to होता है mu minus V mu mu upon V minus mu one upon U, ये सूत्र होता है। ये क्या होता है, ये सूत्र होता है, ठीक है। अब हम ए बी के लिए, ए बी के लिए इसके बाद हम आगे देखेंगे। अब ये तो हमने सूत्र देख लिया, अब हम कहेंगे कि जो ए बी सतह के लिए, ठीक है, मतलब ए बी जो सतह है इसके लिए अपवर्तन के सूत्र से, अपवर्तन के सूत्र से, ठीक है, मतलब ए बी के लिए, अब ए बी के लिए हम अपवर्तन का सूत्र लगाएंगे तो यहां से देखिए म्यू माइनस वन, ये क्या है, वक्रता त्रिज्या है आर, ठीक है, तो हम ए बी के लिए, तो ए बी के लिए वक्रता त्रिज्या आर वन हमने यहाँ पे बताया था, तो हम आर वन लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, तो आर वन लिख दिया, उसके बाद इक्वल टू देंगे। अब यहाँ पे म्यू है तो म्यू बटे भी, अब भी ये भी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी है, तो ए बी के लिए हमने बताया था कि ए बी के लिए प्रतिबिंब क्या है, we one है ना, ठीक है, और सी डी के लिए प्रतिबिंब क्या है, भी है, ये हमने बताया था। तो हम ए बी के लिए ज्ञात कर रहे हैं, तो ए बी के लिए प्रतिबिंब क्या हो जाएगा, we one, तो हम लिखेंगे we one, ठीक है, अब minus one upon one upon U, तो वस्तु की दूरी क्या है, यू है, तो हम यू लिख देंगे, ठीक है, और इसको हम समीकरण फर्स्ट मानेंगे, ठीक है, तो ये हम समीकरण फर्स्ट ले लिया, ठीक है। अब ऐसे ही ए बी के लिए हमने जैसे ज्ञात किया वैसे ही हम सी डी के लिए भी हम अपवर्तन के सूत्र से ऐसे ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो अब लिखेंगे कि सी डी सतह के लिए अपवर्तन के सूत्र से, ठीक है, सीडी के लिए अपवर्तन के सूत्र से। तो इसमें एक पॉइंट याद रखेंगे, हमने जब पहले मतलब आप मतलब नहीं जानते होंगे, देखिए ये क्या है, ये जो अंदर वाला है ये सघन माध्यम है और ये क्या है, विरल माध्यम है, ठीक है। ये मतलब ये जो कांच है ये सघन माध्यम है, मतलब एक तरह से कांच क्या है, जी है, और ये क्या है, विरल माध्यम है, मतलब वायु है, तो ये क्या है, ए है, ठीक है, तो ए है। और हम क्या ज्ञात कर रहे हैं, अपवर्तनांक ना, तो ए म्यू जी लिख सकते हैं ना। तो हमने ए म्यू जी का फॉर्मूला पढ़ा था, one upon A G mu A का फॉर्मूला क्या होता है, one upon A mu G, ये होता है कि नहीं, मतलब अपवर्तनांक होगा तो उसे हम इस प्रकार ए म्यू जी, मतलब कांच से अगर वायु में जाता है तो उसे हम वन अपान वायु से, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक ऐसे लिख सकते हैं। मतलब कुल कहने का मतलब यह है कि यदि अपवर्तनांक है तो इसे वन अपान वन अपान अपवर्तनांक मतलब वन अपान म्यू हम लिख सकते हैं इसको। कब, जब क्या होता है, जब प्रकाश की किरणें विरल सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हैं, तो सघन क्या है, कांच है, ये क्या है, वायु विरल है, तो इसमें जब सघन से विरल में आ रही है तो इसके लिए mu equal to mu one upon mu लिखेंगे, ठीक है। तो इसी प्रकार यहाँ पे जो अब यहाँ पे सी डी के लिए यहाँ से सघन से विरल में जा रही है तो यहाँ पे जो अपवर्तनांक है, ठीक है, अब यहाँ से समझिएगा, अपवर्तनांक के लिए वन अपान म्यू लिखेंगे और माइनस वन ये हम लिखेंगे, म्यू की जगह पर वन अपन म्यू इसमें रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद आर की जगह पे हम जानते हैं कि इसके लिए सी डी के लिए are to है वक्रता त्रिज्या, तो ये are to हमने रख दिया, ठीक है, are to रख दिया। उसके बाद अब ये म्यू है तो यहाँ पे हम वन अपन म्यू रखेंगे, ठीक है। अब we one, ठीक है, सॉरी यहाँ पे भी है ना, तो भी के जगह पे हम जानते हैं सी डी के लिए क्या है, यहाँ पे भी है तो हम इसका रख देंगे भी, ठीक है। अब उसके बाद माइनस वन अपन यू. अब हम जानते हैं सी डी के लिए वस्तु क्या माना था हमने, I one माना था ना, तो बताइए I one की दूरी क्या है, we one ही तो है, तो हम लिख देंगे we one और इसको हम <coughs> सॉरी, तो ये आपका हो गया, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे और हम इसको बढ़ा लेते हैं, ठीक है, समझिएगा एक एक पॉइंट, ठीक है, ठीक है। अब हम इसमें, अब देखिए, अब हम दोनों पक्षों में म्यू नॉट से म्यू से हम गुणा करा लेते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में म्यू से गुणा करने पर, ठीक है। तो अब हम दोनों पक्षों में क्या कर लेते हैं, म्यू से गुणा कर लेते हैं। जब इन इनमें भी म्यू से, इधर भी म्यू से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, इधर मान लेते हैं हम गुणा कराते हैं तो ये क्या होता है, mu one upon mu minus one, ये हो जाएगा। अब बटे आर हो जाएगा, आर सॉरी are to ना, तो are to हो जाएगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, equal to mu one upon mu mine one upon mu और बटे भी और माइनस यहाँ पे म्यू बटे क्या हो जाएगा, we one हो जाएगा। ये हो जाएगा कि नहीं। देखिए इधर भी हमने म्यू से गुणा करा दिया और इधर भी हमने म्यू से गुणा करा दिया, तो हमने इसमें भी म्यू से और इसमें भी नो म्यू से गुणा होगा, तो म्यू से वन में गुणा हुआ तो म्यू हो गया, ठीक है। अब समझिएगा एक एक पॉइंट, ठीक है। तो ये यहाँ पे कुछ नहीं है, तो ये कोष्टक को अगर हटाते हैं तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो गुणा है, तो इस म्यू से ये म्यू कट गया, ठीक है। और यहाँ पे भी समझिएगा ये म्यू इसमें भी गुणा कराएगा, ये इसमें भी गुणा कराएगा, तो समझिएगा यहीं पे मैं थोड़ा करेक्शन कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। तो ये इसमें गुणा हो गया, ये म्यू इसमें भी, और यही म्यू वन में भी तो गुणा होगा, तो इसे हम म्यू भी लिख सकते हैं ना, और इस म्यू से ये म्यू कैंसिल हो गया, यहाँ पे माइनस है, समझिएगा कैंसिल हो गया कि नहीं, ठीक है। मतलब इस म्यू से इस म्यू कैंसिल, यहाँ पे म्यू हो गया, ठीक है, और इस म्यू से ये यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा आगे ले चलते हैं, ठीक है। अब हम इसको आगे ले चलते हैं, तो समझिएगा यहाँ पे क्या बच गया, वन माइनस म्यू बच गया, तो वन माइनस म्यू बटे are to हो गया। अब इक्वल टू यहाँ पे म्यू म्यू कैंसिल तो वन हो गया ना, तो वन अपान भी बच गया, और माइनस यहाँ पे म्यू और यहाँ पे भी वन हो गया। अब इसे हम समीकरण सेकेंड ले लेते हैं, समीकरण सेकेंड मतलब दो ले लेते हैं। अब यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे दो पॉइंट समझिएगा। अब ये देखिए समीकरण फर्स्ट है और ये समीकरण सेकेंड है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एक और करेक्शन करेंगे, जो यहाँ पे म्यू वन माइनस म्यू है ना, तो इसमें हम म्यू को कॉमन करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी माइनस को कॉमन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम माइनस को कॉमन करेंगे तो क्या हो जाएगा, म्यू माइनस वन हो जाएगा कि नहीं, हो जाएगा कि नहीं। और बटे R two equal to one upon V minus mu one upon V one, ये क्या है, we one है, ठीक है। ये हो जाएगा कि नहीं, ऐसा हो जाएगा कि नहीं। देखिए मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ, वन माइनस म्यू है, ठीक है। तो इसमें हम माइनस कॉमन करना है, समझिएगा एक एक पॉइंट, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको इधर कर लेते हैं, तो म्यू प्लस वन ऐसे भी तो लिख सकते हैं। अब हमने इसमें माइनस कॉमन कर लिया तो क्या बच गया, यहाँ पे तो म्यू बच गया, ठीक है, माइनस हो गया तो म्यू बच गया। उसके बाद हम जानते हैं जब माइनस कॉमन करते हैं तो ये प्लस वाला माइनस हो जाता है, तो माइनस वन, तो यही तो हमने लिखा है, यही तो हमने यहाँ पे भी लिखा है माइनस म्यू माइनस वन, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कहाँ से आया है, ठीक है। तो इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, तो इसे हम समीकरण फर्स्ट नहीं सेकेंड नहीं, इसे हमने सेकेंड मानेंगे, ठीक है। तो ये आपका सेकेंड हो गया। अब देखिए, अब समझिएगा एक एक पॉइंट। अब हम लिखेंगे समीकरण फर्स्ट में से सेकेंड को घटाने पर, समीकरण फर्स्ट में से सेकेंड को घटाएंगे, ठीक है। समीकरण फर्स्ट में सेकेंड को घटाने पर, ठीक है, घटा रहे हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे म्यू माइनस वन बटे आर वन माइनस, ठीक है, समझिएगा सॉरी घटाएंगे नहीं हम, हम लिखेंगे समीकरण फर्स्ट तथा सेकेंड को जोड़ने पर, ठीक है। अभी क्यों आपको जोड़ा जा रहा है घटाया जा रहा है अभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो ये आपको इसमें देखिए इसका दायां पक्ष इसके दाएं पक्ष में, इसका बायां पक्ष इसके बाएं पक्ष में जुड़ेगा। तो ये हमने लिख दिया इसका दायां पक्ष, अब इसको हम जोड़ते हैं तो ये क्या है, माइनस म्यू माइनस वन बटे are to, ये है ना, तो हमने जोड़ दिया। तो हम जानते हैं प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है ना, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट लिख ले रहे हैं माइनस, ठीक है। उसके बाद हम इक्वल का चिन्ह देंगे, अब इसमें ये जुड़ जाएगा तो म्यू माइनस, समझिएगा, mu minus V one minus one upon U, ठीक है। अब बीच में हम प्लस देंगे, उसके बाद one upon V, one upon V और minus mu one upon V one, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक है। ये देखिए इसका दायां पक्ष हमने लिखा, फिर से प्लस, फिर से इसका दायां पक्ष हमने इधर लिख दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक एक पॉइंट यहाँ पर क्लियर रखिएगा, ये म्यू माइ म्यू अपान क्या है, we one है, यहाँ पर mu upon V V one है, परंतु ये माइनस में है, ये प्लस में है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, कैंसिल हो गए कि नहीं। अब देखिए यहाँ से म्यू माइनस वन है, यहाँ पे भी म्यू माइनस वन है, तो इसको हम कॉमन कर लेंगे। तो म्यू माइनस वन को हमने यहाँ पे कॉमन कर लिया, तो इधर क्या बचा, यहाँ पे वन अपान आर वन बचा और minus one upon R two बचा, बचा कि नहीं बचा, ठीक है। अब यहाँ पे ये दोनों कैंसिल हो गए, तो यहाँ पे क्या बचा, one upon V minus one upon U बचा कि नहीं। अब देखिए ये प्लस में था वन अपान भी, तो हमने पहले कर दिया, ये माइनस में वन अपान यू था तो इसे बाद में कर लिया, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। आप दो माइनस दो प्लस तीन ऐसे हो तभी क्या आएगा, आंसर वन आएगा, और ऐसे ही हम तीन माइनस दो लिखे तब भी आंसर एक ही आएगा, तो बात दोनों एक ही है। इधर पलट हाँ क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं, ठीक है, अंकों को जो में हो तो, ठीक है। तो इसको हमने ऐसे कर दिया है, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अब ये जो सूत्र मिला, ठीक है, यही होता है, इस सूत्र को याद रखेंगे। ये जो सूत्र मिला यही आपका प्रूफ हो गया, क्या है, patale lenso द्वारा अपवर्तन का सूत्र है। ये क्या है, patale lenso ka apvartan ka sutra है, ठीक है, यही है patale lenso ka apvartan ka sutra, ठीक है। और इसको अब हम सॉल्व करेंगे आगे, तो देखते रहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो भी है और यू है, जब हम एक कंडीशन अप्लाई करते हैं कि वस्तु यदि वस्तु यू क्या हो, वस्तु अनंत पर हो, तो हम जानते हैं वस्तु जब अनंत पर होगा तो उसकी जो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगी, उसकी जो प्रतिबिंब भी होगा प्रतिबिंब फोकस पे बनती है, ये हम जानते हैं, ठीक है। तो जब वस्तु अनंत पे होती है तो उसकी प्रतिबिंब कहाँ बनती है, फोकस पे बनती है। तो इन दोनों का मान भी, यू का मान यहाँ पे, अभी का मान यहाँ पे हम पुटअप करते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे क्या मिलता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, म्यू माइनस वन, यहाँ पे कोष्ठ में one upon R one minus one upon R two, ठीक है। और यहाँ से equal to one upon V, अब भी के जगह पे हम एफ रखेंगे तो एफ रख दिया, और उसके बाद माइनस वन अपान यू की जगह पर अनंत रखेंगे, इन्फिनाइट, इन्फिनाइट रख दिया, ठीक है। उसके बाद आगे हम सॉल्व कर लेते हैं, तो ये क्या हो गया, म्यू माइनस वन, ये म्यू माइनस वन, उसके बाद one upon R one minus one upon R two, ठीक है, ये हो गया। अब इसको हम भाग देंगे, इसमें इन्फिनाइट से वन में भाग देंगे तो जीरो हो जाएगा ना, तो इसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब इक्वल टू में क्या बचा, वन अपान एफ बचा, ठीक है, वन अपान एफ बचा कि नहीं। और ये, ये फॉर्मूला याद रखेंगे, यही क्या होता है, लेंस निर्माता का सूत्र, ठीक है। तो यहीं से हम लेंस निर्माता का भी सूत्र आपसे कह दिया जाता है, लेंस निर्माता का सूत्र की, की क्या कीजिए, गणना कीजिए, तो यहाँ तक करेंगे। पतले लेंसों द्वारा अपवर्तन का सूत्र कहेगा तो यहाँ तक करेंगे। और यदि आगे और हम एक देख लेते हैं, देखिए अब इसको समीकरण तीन मान लेते हैं, ऐसे समीकरण चार मान लेते हैं। तो आप ध्यान दीजिएगा समीकरण तीन और चार में ध्यान दीजिएगा, ये समीकरण में इधर वाला पक्ष और समीकरण चार में इधर वाला पक्ष, ये दोनों इक्वल दिखाई दे रहे हैं कि नहीं। तो जब ये दोनों इक्वल हो सकते हैं तो इधर इधर वाले भी इक्वल हो सकते हैं कि नहीं, हो सकते हैं। तो हम लिखेंगे तब समीकरण तीन तथा चार की तुलना करने पर, या तुलना करने पर हम लिख सकते हैं। तो हम इधर की तुलना करें इससे तो ये दोनों इसके बराबर हो सकते हैं, तो ये दोनों भी इसके वन अपन एफ के बराबर हो सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख दिए है, यहाँ पे हमने क्या लिख दिया कि one upon F equal to one upon V minus one upon U, ये हमने लिख दिया, ठीक है, ये हमने लिख दिया। तो ये क्या है, लेंस समीकरण का सूत्र है। तो कभी-कभी लेंस समीकरण का भी सूत्र पूछ लिया जाता है, तो यहाँ से आपका निकाल सकते हैं लेंस समीकरण का सूत्र। दूसरा भी होता है फार्मूले वाइज, उससे भी हम निकालते हैं, परंतु यहाँ से भी आप लेंस समीकरण का सूत्र निकाल सकते हैं। तो ये हो गया। देखिए ये आप यहाँ पे समीकरण तीन में से चार को घटाने पर भी लिख सकते थे, अगर इसमें से इसको घटाते तो ये दोनों तो कैंसिल हो जाते, और उसके बाद ये इसमें से इन दोनों में से हम क्या घटाते वन अपान एफ को, ठीक है। जैसे आपको समझा दूं थोड़ा सा कि यदि मान लेते one upon V minus one upon U, और हम घटा देते वन अपन एफ को इक्वल टू जीरो हो जाता है, ये दोनों घट गया तो जीरो हो गया तो जीरो लिख देते हैं। अब ये माइनस में है इधर, ये इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो one upon V minus one upon U equal to one upon F ही तो होता है, तो बात दोनों एक ही है, ये भी दोनों एक ही है, तो आप तुलना भी करा सकते हैं या आप क्या कर सकते हैं, आप समीकरण फर्स्ट तथा सेकंड को समीकरण तीन में से चार को घटाने पर भी आप कर सकते हैं। तो ये हमने जो वादा आपसे किया था, ये हमने वादा यहाँ पे पूरा कर दिया है, ठीक है। आपका लेंस निर्माता का सूत्र या आप कह सकते हैं पतले लेंसों द्वारा अपवर्तन का सूत्र की गणना हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और हो सके अगर अच्छा है लगा है आपको समझ में आया है एक एक बात तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।